नमस्कार दोस्तों मैं राहूल राचोबे स्वागत करते हूं आपके नई वीडियो में दोस्तों आज हम पहुंच चुके हैं अम्रित सर में दोस्तों अम्रित सर जो कि अपने आप में बहुत ही खास सहर है और आज यहां पे आपको बहुत ही कुछ नया यूनिक बिजनेस अधिया तो दोस्तों हम कंपणी यह है आप दिखा सकते हैं के में सबने दिखाए इनको यह कंपणी है कंपणी के ओनर से भी हम बात करेंगे कंपणी में क्या क्या चीज़ की मशीने बनाते हैं कौन कौन सी मशीने बनाते हैं इसके बार में बात करेंगे तो दोस्तों वीड से स्केयर करने की मशीन और प्रेस कर देती है फुली ऑटोमेटिक फुली हईडालाग मशीन आज यह नोटबूक यह इसके लिए टीन लगता है एक एक एजस किरेंग एक कुलेंग इस वह तो शूर्ड नहीं, तो को इसा याज वालिज सकते हुस्ट के लिए, इसलग को कोई अलग से थी, फेष्पब भी डिया होगा, आप गहर में, जिस पर पंखा लाइट चलाते हैं उसी लाइट पर चलने वाली यह मशीन है इसको एज एसक्वाइर मशीन बोलते हैं जो कि कॉंपनी को सॉरी कॉपी को अच्वाइर में बनाती है कि कॉपी खुबसूरत दिखे अच्छा लगे तो यह उसकी फुली ऑटोमेटिक मसीन है यह सारी इनके पास श्टॉक्स अब लेबल है यह सारी मसीन ने बिग चुकी है दोस्तों यहां आपको मसीन लेने के लिए आपको कम से कम कितना दिन और लेएवाट बिग में मिल जाता वैसे रेड़ी भी मिल जाता कही और होते हैं इसलिए मारी क्वाल्टी एच यह मशीन दासल भी चले को पाड़ गिसता नहीं है दोस्तों ब्रांड डॉक्टर के पास अगर आपको इलाज करवाने जाना होता है तो वहां पर आपको नंबर लगाना जरूरी होता है वैसे ही अगर आप अच्छी कंपरी में काम करते हैं अच्छी जगह से मसीन लेते हैं तो थोड़ा सा आपको समयते ना पड़ेगा सर्जी ने बताया कि बहुत सारे स्टों के अब लेवल भी रहता है जैसे बहुत लोगों के पास यह क्या ओडर लगा देते हैं किसी कारण बस दो चार दिन लेट होता है तो उनकी भी मसीन आपको अगर ततकाल चाहिए तो देश सकते हैं तो दोस्तों और भी आगे बहुत सारी मसीने मिलने वाली है आईए हम आपको दिखाते हैं यह यह देखिए यह यह बहुत ही खास चीज है इसको लकड़ी की पेटी बोलते हैं देखिए कितना इमांदारी है इस कंपनी में कि इतना लुभ पास अच्छी हुनर है टैलेंट है कि किसी में मemia को सेफली पैजने के लिए यह लखडी की पेटी में ब oppression की आप है मारी और लोगर इंडिया पूरी सप्लाई है और धीका का फिर मवारी ओ सम्सवर्ट्रा है अपको उवी दिखा देता हूँ सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर हमने आपसे बोला था कि यह manufacturer है इनके पास अफ्र पहुआ हिए करической कर आपके अनगन हें यहां पर रृपी के सनों होता है और यह यह चाहिद का लिए यह यह fala इसमें पाहले आप को सब्सक्राइब प्रहत्ध डवर्च्टिस लगेगा यह मेंसी नोडबुकल के लिए मिश्यां करता है चकापि लिए it इसमें और बहुत सारी में हैं आप फुली ओटमाटिक भी है जैसे फूली पूल्डर है पुरा यह जो मरी प्रोग्रम मेनूल में फूली पूल्डर में पहुद के बहुत बूजि़ा यह बहुतों बहुत बड़ी बात है यह सारी मशीने रेडि हैं जाने Song टी तो दोस्तों यहां पर काफी अच्छा सेल आउट है बहुत अच्छी इनकी क्वालिटी है इसलिए पूरे अलोबर इंडिया का विदेशों में की मसीन जा रही है यह यह क्या चीज की मशीन है सर यह इसके बादे तरह सबते हैं पहले कैसे मत बताया था वह मशीन जो है वह सें सैंसर लगे हुए हैं बटन से डाबाती है बटन से चुरीह आती बटन ते मेょंघे हैं इसमें जाह स्किन सैंसर दिय한데 हैं हाथ आगे मुझा मारे बात वो भी अभी दखाते हैं आपको इसके बाद में दोस्तों ये मसीन बनाने की सबसे बड़ी बात है इसमें सर ने बताया कि कौन सी एसकीन सेंसर मसीन लगा हुआ है इसलिए कि इस मसीन में अगर आपका बाइदेवा हाथ भी गलती से आता है तो मसीन जहां है वहीं स्टॉप हो इसन कि इसकी में आपकोई दिखत नही है पर दिखा रहे है यहाँ पे बी बड़ी मसीन लगाए है सर ने यह की सिच को मैंने बनाने के लिए मसीन बनाने लिए काफी क्भा बड़ी मसीनों के द्रुत परति हैं यह सारी मसीन है और यह है इक आदे मेशीन के पार्ट हे जितने हर्दिंद्स होते हैं हमारा हाल्ति आक्छा है घ्राइब को पार्ट के सबढ़ नहीं पहुत तरीके चल्दी कि देखिए यह यहां पर आप देख सकते हैं घर वर्दिंग करके इस मिस Tai यह Paates को ready किया गया है यह machine Sak Bestoring अच्शा तरीक dingen आ जाए और ये सारी machine सोट आँ पे कांडर है यह आफ़ी समस्थे मृर्के inflam क्लिफ ने लिए खम अब यह मार्किट में जाएंगी यह मशीने छूकी हैना जेम हें जो सार जी यह को हम लोग अगर आप यह वीडियो भी भीहार से देख रहे हैं तो इसको हम लोग कटाहवा तार बोलते हैं जिसको अपना जमीन कबजा करने के लिए या कोई फसल को बाउंडरी करने के लिए सस्ते प्राइज में अगर हम लोग यह वायर लगाते हैं यह वही वायर बनाने वाली मेकिंग मशीन है अब बहुत ही तगड़ी हेवी डूटी मशीन है तो सर जी और आगे यह क्या क्या मशी और एक के साथ एक ग्रेंडर मशीन लगता है यह तीन मशीन का सेट है यह तीन मशीन लगता है आप इसमें एक इंची से लेकर कोई बड़ी मशीन ले सकते हैं एक इंची से बड़ी मशीन जो चार इंची पानी की किल सभी बना सकते है और पीन मशीन है पहले इसमें कांटी बनता है फिर इस में पॉल्शिंग होता है न जई मकी ड्राम Подई होता है कांटी सभी और बाखी फिर इसमें ग्रेंडर में जो होता है और रेडी होती है, कस्टमर कहीं, आलोवर इंडिया से आते हैं हमारे बाद, हर टाइप की जहां मशीन मिल जाता है, कभी भी इदर आके विजिट कर सकते हैं, बहुत बड़ी कमपनी है हमारी, बड़ा हॉल है हमारे, बड़े शेड है, पूरी फैक्टरी है बड़ी, इसमें कह मशीन जो है, डिस्पैच करके भी देते हैं, कोई भी डरने वाली बात नहीं है इदर, क्योंकि बड़ा कमपनी है, आई-सो सैटीवर्ड कमपनी है हमारी, और पूरी रिजिस्टर कमपनी है, कोई डरने वाली बात नहीं है, कहीं से भी आप इसको आडर लगाओ, हमारी मशी मशीन वहां डिलिवर होती है, और मारा इंजीनर जाएगा, वहां मशीन स्टॉल करके, पूरा ट्रेनिंग भी देखे, आपको नोट बुक बनाने का, उसका कॉपी बनाने का, जैसे कांटी वाली है, उसका कांटी बनाने का भी पूरी ट्रेनिंग मिलेगा, जो भी पड़क् सबसे पहले चीज़ की आप इनका फैक्टरी बिजिट कर लीजिए, आपके नजर में साफ हो जाएगा, कि यह मैनुफैक्टरिंग करते हैं, इनका प्लांट है या नहीं है, यही सोच के मैंने भी, अभी आप देख रहे हैं, मैं गोपाल गंज से चलके यहां तक आया हूँ तो मैंने भी यह सोचा, और मैं जितना सर के बारे में सुना था, 110% सही है, और सर के पास कोई धोखा धड़ी, कोई किसी भी चीज़ का टेंसर नहीं है, आप आईए मसीन देखिए, चलाईए, समझेए, उसको बात लेके जाईए, सर ने एक बात और कही है, कि अगर आप सालबाद में। बात पर तो कहीं भटना नहीं है, कभी में जोद से नहीं है, तो आपकी यहां कोई भी बी प्रवलम होता है, तो यहां से इंज़ुनियर जाएगा और आपको वहां पर जोप करके आएगा, तो दोस्तो अभी था हैं वर्या ली फैरा कुछ नहीं हैं, अभी तो दोस्तों अभी हम फाइनली आच चुके है यहाँ पे यह फुली अप्मेटिक नट्बूक की फुली अटोमेटिक मसीन है दोस्तों यह फुली अटोमेटिक मसीन इसमें आपको कुछ नहीं करना है यह टच एसक्रीन पैनल लगा हुआ है और यह बहुत है बीडियोटी मसीन है इसके बारे में सर क्या बताएंगे यह फुली ऑटमेटिक मशीन है त्रीन वन मशीन जिसको बोलते हैं इसमें स्टिचिंग फोल्डिंग एज स्केरिंग इसमें पूरा कॉपी बनके त्यार हो जाता है इसमें आपने इसमें टाइटल और पेपर यहां रखना है इसमें टाइटल और पेपर यहां मशीन के उपर रखना है इसमें टाच स्क्रीन पैनल है वहां से इसको स्टार्ट करना है और इसमें अपने आप स्टिचिंग होएगी फोल्डिंग होएगी जाजी निकल जाती है और quality अच्छी बनती है और इसमें जैसे दस कॉपी की पिंद दस पंदरा भीस कॉपी ऐसे रखेंगे पिंद सभी का एक एक पूरा ब्राबर पिन आता है कहीं आगे पीशे पिन नहीं आता है जैसे यह देखिए इदर अमारा कॉपी बनके इदर रेडी ह इसमें बहुत पिंद रेडी हो जाता है पूरा इसमें इसमें फुर तायाए कट सकते हो जहां पर स्टिचिंग होएंगा इसके भाद में यह फोल्डुडींग वाला इजHH ओपने पर निकलाएगी पूरी आपकी पडुक्ट जो फिनिश होजेगी दर बस इसके बागे आके कटिंग करना और पेकिंग करना है हमारे यह यह अटोमाटिक है फिर, इसके बाए यह देखिए अभी यह मारी मेशीन टू-इनः वान मशीता अभी ज़े वहला मशीन वहारा हूआ इन वन इसमें स्टिचिंग और फोल्डिंग होता है कुसी ने थोड़ा कम बजट में लेना है ते स्टिचिंग फोल्डिंग ले सकता है इसमें stitching or two in one stitching होके automatic आगे fold होके copy bar निकलाता है फिर इसमें edge scaring लग से machine लगेगी edge scaring दूसरी machine में कर सकते हो जैसे आपने जो हम आ रहे हैं इदर देखो जो फोल्डिंग machine है only folding machine है जैसे आपने तीन number model ले लिया है एक cutting ले लिया आपको थोड़ी labor ज्यादा लगानी परती है इसमें जे machine है इसमें आपने title और paper इसमें रखा बटन दबाया इसमें folding हो जाएगी automatic machine है जैसे फुली automatic है pneumatic system है इसमें इसमें फोल्ड होके पीशे copy निकलती जाती है पहले एक आदमी ने फोल्ड कर लिया फिर वही आदमी स्टिचिंग करके आगे फिर एजिस्केरिंग करके cutting कर सकता है यह फोल्डिंग मशीन है आटोमेटिक हमारे पास यह फोल्डिंग मशीन ले सकते हैं आप साथ में दोस्तों यह मशीन जो है यह अपने आपने बहुत थी बढ़िया मशीन है इससे आपका समय बचेगा लेबर भी बचेगा और इसमें आप आटोमेटिक फोल्डिंग हो सकता है फोल्डिंग हो गया फाइनादी ऊधर आउट हो जाएगा हाँ हाँ पहले यह काम जो है वो लेबर आपने हाथों से करते थे और सर ने इस चीज़ को ध्यान में रखते वीस मशीन को बनाया है यह आभी आटोमेटिक मशीन है फुल्य आ चल रहाएं यहां पर चल रहा यह सारी मशीन अवियाटिक मसीने सर के प्स पास आभी आपको सस्ते बजट में चोटी सी मशीन दिखाएंगे सर यह कौन सी मशीन है सर् हान्ड कर्टिंग मसीन है यह कहीं में जो हम लगा सकते हो इस्टेंशनरी hem में लगा सकते हtype को चोटी बैंडिंग करते हो बुड को कुटिंग करना है किसी चीज को ह्तिक करना चूटा 500 पर इसमें पर जाता है और्चाहिक भी पर गड़ता है और रहे से विलक्त ये बहुत ही शस्ती मसीन है भही हैवी क्वॉलिटी मशीन है आप सस्ते में भी लेबर क्लास का भी आदमी चाहे तो नोट बूक बना सकता है अपने ग घर में महिला लोग भी चाहे तो इस तो लागा करके आच्छा आंधनी का ज़ड़िया बना सकती है क्योंकि कहने वादे ने कहा है कि बहुत बड़ा नोकर बनने से अच्छा है कि छोटा मालिक बनके जीओ तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो हमारा वीडियो पसंद आए नोニ्हीं कि ये पूरी वीडियो देखिए वकि इसमें शुरू से लेकि आनत हिगा आपको और जांकरी मिलेगी जैकर नंत देखेंगे नमस्कार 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 फिर मिलते हैं आग्ले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार हमारे पहली बर देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अफ्लोड किये जाएंगे उसकी सुचना आपको दोस्तो इस वीडियो में इतना है मुईत करता हूं कि अपनी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना पूले और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहींने बिजनेस आइडियेस पूंचे सबसे पहले आपके पूले